ताहे पिछले भैकेशन में हमारा पूरा परिवार मक्सुटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाये धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम के डिशिस थे मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारों से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जारा सब की किस्मत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा पर मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया देको मजाग मत करो मैं वहाँ गया तो मैं जरूर सबसे बड़ी मचली पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नोबिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तौर पर उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनौती दी है अरे वो डिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूं समझे पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब डॉरे मोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनौती कैसे दी डाट यह नजदी की एक पिशपॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचलीया सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ दाद स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फेशेक्स जो कुछ ही देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट अब आप भी तयार हो जाए अब जन्दे लीजिए डाट पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या दरुवत है अब आप अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है स्मॉल लाइट समाज गया तुमने डाट को चोटा कर दिया ता कि वो मिनियेच अ माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे ज़रा आराम से नीजो उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे ओ ओ ओ एक सारी मचलिया है वहाँ तुमने देखा डाद कितने खुश है हाँ डोरी मौन तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे हैं ना सीरीज के बारे में ओ हाँ नो बिता कैस का मतलब यह है कि अलग-अलग तरह के बाहर होते है तुमने सही कहा अच्छा केस तरह की बताओ ना Dorymon Rock climbing practice के लिए rocky mountain होते है Skiing तो बर्व कि स्लोफ पर की जाती है और hiking के लिए बच्चे mountains पर जाते है Survival skills के लिए भी mountains होते है और कई तरह के mountains होते है सुनो Dorymon, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूं क्या कोई मश्रूम का माउंटेन भी होता है हाँ होता है सच में काँ पर है मुझे देखना है नोबिता रुख जो उन्मे उसे बार निकालता हूँ रुख जो आपा मज्शू माउंटेन यहां तुमें मश्रूम्स मिलेंगे ये अब तुम क्या करोगी अच्छा सुनो नोबिता मैं तुमें बताता हूँ पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेडने होंगे इस तरह और फिर हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है मिनियेचर सान लॉंचर और ट्यूब में बादल तुम इनकी साथ क्या करोगी थोड़ा सा सब्र करो ये देखो सब तयार है नोबिता अब हम लॉंच करने वाले हैं सन अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश और फिर तुम देखना नोबिता करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे जोरी मोल क्या मैं शिजू को और बागी दोस्तों को बुला लाओं हाँ जरूर बुला लो क्यों में अलिया दूू। क्या हम सारे मश्रूम सोड़कर खा सकते हैं मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा नोबिता मैं सच कह रहा हूँ आओ तुम खुद ही देख लो अले नोबिता देले चलो कि चलता है देले चलो हे नोबिता शिजू का तुम दोनों कहा जा रहे हो क्या सच मुझे नोबिता मैं भी आना चाहता हूँ हलो आउंटी हलो आउंटी हलो बेटा दोरे बोन हमें बताओ मश्रूम कहा पर है चलो हम शरू हो जाएं हमें इस माउंटेन पर जाना है अब तुम सब पहन लो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजू का मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला हे नोबिता देखो यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स है शिजू का आउँ वहाँ जाकर देखते है अच्छा ठीक है जड़र में ले रुको तो सही जुल दिया बढ़िया लगता है हमारे यहाँ सारा समान अच्छी कोलेटी का होता है यह निजे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम चार क्रोकेट्स थाइक्च्यू मैडम आज मश्रूम्स बहुत सस्ते बिख रहे हैं और बहुत बढ़िया भी हैं आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम आप खरीद लो क्यों नहीं यह हैं तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलती हूँ देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बास्कट तो फॉल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे चीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए अच्छा एडिया है एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं फ़र अगर कीमतें यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुकार बाकी सब अभी तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्पू क्या ये मश्रूम्स की खुश्पू है ये खुश्पू तो उपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चलकर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं वह मला गया क्या खुश्पू है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाँ मज़ा आ गया तुम इती जल्दी में मत खाऊ उन्हों पिता चोड़ो ना यार खाने में दो ये अभी तयार नहीं हुआ जियान अभी सब्र करो चलो अब वापस चलते हैं हाँ रही है चलो चलो इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइस के हो जाएंगे अच्छा आँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जर मन करें आजाना डोडी मॉन क्या डाटने कोई मश्री पकड़ी होगी आओ दीखते हैं है सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हें तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अच्छी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच उटा के माउंटेन से लाए हैं क्यों शिजू का ठीक हाना हाँ जी आन तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम चलते हैं चाहो तो एक ले लो सुनियो हाँ लकीन नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मचलिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरे मॉन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डाग, आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं हाँ, अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉम डिनर का वक्त हो गया है अरे, पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे हैं ये देखो ये सब क्या है, मुझे तंग मत करो, मैं बहुत बिजी हूँ ये, ये तो ये है मश्रूम्ज और मचलिया अरे, ये कैसे हो सकता है मॉम, मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप, ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम्ड मश्रूम्ज ग्रिल्ड मश्रूम्ज और ग्रिल्ड फिश, ठीक है न नहीं, ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता, ये बिल्कुल नहीं हो सकता अरे, मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं आप इतनी सारी मश्निया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बिल्कुल